पीडी स्मेकन वाले सारे तमाम दर्शका दा स्वागते बुलसन दागाज इस्विल दी कहम खबर दिनाल कर रहे हैं जो की पटी तो है पटी दे सरहाली तो है वड़ी खबर जो थे देर रात तक्रीबन एक वजे थाने थे हमला कर दिता गया दस दी के थे रॉकेट लॉंचर नाल हमले दा शक जताया जा रहे है फिलाल हुन पुलस दिकारी मौके थे पॉल्श रेने थे जांच मामले दी कीती जारी है अन पच्छात्या वलो थे हमला कीता गया है देर रात दिये कटना दसी जारी तक्रीबन एक वजे जदो की थाने थे नुकसान नहीं होया लेकिन अपने आप चे वड़ी कटना है कि थाने नूँ इसना निशाना बढ़ाया गया अते यह थे जो अंदर ही सांच के इंदर बढ़े है उसनों भी नुकसान पहुंचिया है यह जड़े शीशे तुटे नजर आ रहे ने जो तस्वीरां तुसी एस या फिर कोई बड़ा नुकसान करना चौंदे संच जिना ने इस कटना नूँ अंजाम दिता है देशतगर्दी हमला है या कोई वोर एक उन सब पता लगाया जाएगा फिलाल फोरेंसिक टीम ते डीजिपी तुरंत मौके ते पहुंच रहे ने जिना वलो जाग चड़ी है कीती जाएगी क्योंकि अपने आप से गंबीर मुद्दा है कि किते थाने जे सुरख्यत नहीं हैं जे थाने नो इसना टागेट कीता जाएगा ता फिर आम लोकां दी सुरख्या किस दे पर उसे रहेगी जिते पहले ही सूबे दे विच कानून विवस्ता लगातार सी सिर्फ एक देह्षक मचाना उनना दा मकसद सी या कोई बड़ा नुकसान करना चौन दे सन एह हुन पता लगाया जाएगा इस तो पहलना वी ऐसे तरह दा हमला रॉकेट लांच दिनाल इंटेलिजेंस हेटक्वाटर ते होया सी मोहाली विखे हाला कि उदों भी जानी जिते थाने थे हमला हुया और अंदर बने सांच के इंदर दे शीशे एस दिनाल तुट गे जो ए नुकसान अंदर पहुंच जाए अंकुष सर नाल सारे सी योगी जूचुके ने अंकुष इस तो पहलना वी हमला जड़ा हुया सी मोहाली विखे है इंटेलिजेंस पुले देश्यत फिलान लई ही जड़ा हमला हो किता गया है नौ माई नू जड़ो मौहाली दे आर्पी मौहाली दे इंटेलिजेंस हेटक्वाटर दो ते हमला होया सीगा ते सेम उसी अंदाज दे जेकर गल करिये कि मोडर्स परंडी तरीके दी सेम ही है जड़ी उसी अंद भिची जड़ू टक्रण जड़ा हमलें कि उसर्छ गी जड़ा होया है शसी ह्लाविची कोई धर नुक्सान नहीं होया सीगा दे इसमरें कुछ में जड़ है रिच्ड़े मोगन भोग है कोई नुकसान नहीं होया उसर्छ भी आख जड़ा घं़ाए लिश्यती तैटर्टब कि दिख्या जा सकता है आला कि उस मामले दे विच हले भी कुछ अरोपिया था हले पढ़ना हले जड़ा बाकी है लेकिन जिकेनल पंजाब दे विच महौल खराब किता गया है उस दिन आज साफ लग रहे है कि आनले दिना दे विच होड़ कोई वड़ी वारत तो अंजाम दित दा ही काम है जहां चोन तो बाद ही साफ होगाएगा कि इस दे विच्छे किस दे नंचूबे सीगे जड़ी हरकत सीगी लेकिन है जिसकिरा पंजाब दे विच महौल खराब करने कोशिश किती गई है यह उसी दिनाल जो रखते है देख जा सकता है बिल्कुल क्योंकि यह सरह द्रोन दे जरीयते सुबेच हो रही है और किते ना किते एही जड़े हथ्यार ने ओस सुबेदेविच देशत फिलाउन ता कम करें इस देवीच कि सरहत पार तो जड़े ड्रॉन दे रही जेकर गल करी हथ्यार आरे ने तो उना ज़िए इस्तिमाल जादा पंजाब दे आरपीज जड़ा आटेक है गार आसी दश्कन उसम जाना की है जी शच्छो मीटर दूरी तो ही बाखर सकता है ते मोटे तरके इस दो चलाया जांगा यहां रहा है लेकिन लॉंचर दिस्तिके लागर रहा है तरकी लॉंचर दे रही इस जड़ा रॉकिट नोग सुटे आग इंटैलिजन हेटकॉर्टर ते हमला हो ऐसे तो उस बील्डिंग देविच कोई जादा लोग उस वेले मौजूद नहीं सिगे लेकिन गदीमत है कि कोई वड़ा नुकसान नहीं होया है लेकिन जिस तक सवाल हैगा कि जड़ा सरहत पार तो जड़े हत्यार लगातार किती जारी तो इस हमले देविची ओही हत्यारा ता जड़े समाल हो सगदा है और किते ना किते एथे एक वार फिर तो कानून वे वसाते सवाल उठने लाजमी ने जित थाने ही सुरक्यत नहीं हन तो फिर आम लोकां दी सुरक्या किस दे सहारे है एक सवाल ज़रूर खड़ा जड़े दफ्तर हैगे उठे ही क्यों इसी के दे हमले हो रहे ने जड़ा मोहाली दा इंटाइलिजर हेल्कॉर्टर दे बिल्डिंग दे हमला किता गया ओवी जड़ा पुलिस देना संबंदर छी का एवी जड़ा हमला एवी सिधत और पुलिस ट्रीशन दे उते ही किता गया लेकिन देखना होएगा कि इस मामले वी जांच विच की कुछ सामने आंदा है बहुत बहुत शुक्री हमकुष फिलाल दी जानकारी ली तो फिलाल जिसन देनाल हुन अधिकारी पॉंच रे ने जांच की जारी है इस पूरे मामले दी कि आखिर कौन इस दे पिच्छे की इस सा पता लगाया जाएगा सारनाल रवी ही सारे से होगी इस विले जूट चुके ने मौके तो सनु जानकारी तस्वीरा पहुंचानगे रवी तवाड़े को फिलाल दी की कुछ जानकारी और अपडेट है जी बिलकुल रदा जी मौके ते मजूद हैं जो ले पिडिची नियूजदी टीम सबतों पहला है थे मौके ते पुजी जी सो तस्वीरा थानु दखा रहे हैं लगातार सरहाली ठाने दी बार दियां सो सथान पहते पहिंगा दिया के टरंतान ब kahण लगाये रहा है रहा है आज ज नोकान दे बेचे लगान दा महुंग पाया जा रहा है तो फिलहाल पुलिस सद्रकारी थे मौके दे पूझ चुके ने तो मीडिया जा समना कोई नहीं आ रहा है फिलहार जो लगाता जो कहा जा रहा है कि जो इस मामिले दी जाँच किती जा रही है तो कुछ देज़ बार SSP तरहनतार नहीं ये थे पूझ सक देने जी बिल्कुल बहुत एहम हो जानता है कि इस पूरे कटना दी जाँच चड़ी है तरीके दनाल हो वे किते ना किते एक बार फिर जड़िया इंटेलिजन्स सड़ा स्ट्रक्चर है उस्ते सवाल उठतेने कि आखिर किस दनाल जहियां हरकता नो जहियां कटना वनो अन्जाम देन व बिल्कुल जी कोईश देर बाद दस्या जा रहा है कि यह थे वोर सीनियर अफसर भी पोज़े जानेगे यह सो फिल हाल मीडिया नो कोश दस्या नहीं जा रहा है है तो इस दखा रहे हैं कि ठाने दे बार दिया त्सवीरा तो आटेनल सांजी अगरांगे कि यह थाना एपर ठाने दे बार भी कोई CCTV कैमरा है लगा नहीं होया थाने अंदर दी गल करिए ठाने अंदर बेशाक एक CCTV कैमरा लगा है पर बाहर ठाने दियां तस्वीरा तो आट अब्सक्राइब कर रहे हैं लगातार साथे वलों कोशना कोश इंड़ लेंदी कोशी की दियर पर इना दा कहना कि असी सामने नहीं आसागे पल हाल साथे सीनियर अफसर आउन के ताहीं तो हानो कुशना कोश जानकारी सांजी करांगे बिलकोल और जे विचकार क्योंकि हुन जानकारी मिल पाई है उन्तर बिलकुल रदा जी राद एक वैदी कर अंदर सी जा रही है ते नौ पॉलिस मलाजम दैसे आ जा रहा है के ठाने दे अंदर मजूद सी ऐसा चो सरहाली भी अंदर सी मजूद सी सो नौ जड़े करमचारी यों दैसे जा रहे हैं के ठाने दे जानी नुकसान हो सकता सी जिस तरह देनाल एते हमला कीता गया है लेकिन गनीमत रही कि कोई जहा नुकसान नहीं होया रवी बिल्कुल रदा जी एक ठोड़ इनाल तस्वीर संजी कर रहे हैं असी के जो के रॉकट लंचर दे जो कांदे दे उपर निशान साब दखाई दे रहे ने सो तस्वीरां दे विच्ट तो अनुशी दखान दी कोश्चिक करांगे सुए ठाने दी बार दी कांदे देवार है जिते के रॉकट लंचर दे बड़े बड़े निशान जो लगे ता नो दखाई देन गे सो स्थानक लोग भी कह रहे ने कि अगर फुलिस ठाना इस नहीं है ते असी अपनी स्रक्षा के में करांगे सो बड़े सवाल जो फुलिस प पंजाब दे बेट जो कनूनों बस्तादी स्थिति नूँ केस तरह देख दे तुसी अगली शार्दों कोई आपनों सुरक्षा समद ही नी रोज कोई ने कोई चांस हो आई रहें दा जो दो मर्जी वेखो तो बिलकुल जी ये लोगे ना तब यही कहना है कि जो कनूनों बस स्थिति पूरी तरहां डावान डोल नजर आ रही है सो लगातार हमले हो रहें ने बिलकुल स्थिति जड़ी है डावाडोल है लोकां दा विश्वास भी डोल दा नजर आ रहे है रवी फिलाल दी जानकारी शुक्रिया तो अटो लगातार अपडेट है तस्वीरां है तरन तारन दे थाने ते अटाक पंजाब दे अंधरूनी हलातां ते बहुत बड़ा सवाल या निशान है सरकार सुहिड नहीं अते ना ही सुहिटता वल कोई कदम चुकड़ी गाल हो रही है मेरी मांग है कि मुकमंत्री साब सामने और अते पंजाब नो जवाब दे